साथ बने हुए रिफत और पवन। पवन, आपका रुख मैं करूंगा। जिस तरह से हम देख रहे हैं Srinagar में लगातार आतंकियों की साजिशें देखने को मिल रही थी, लेकिन अब Jammu वाले एरिया में भी आतंकी काफी एक्टिव नजर आ रहे हैं, तो किस तरह से वहां पर सुरक्षा चाक चौबंद नजर आ रही है आपको?
हाँ देखिए, Jammu की बात आप करें तो इंटरनेशनल बॉर्डर से लेके LOC तक पूरा हाई अलर्ट है। BSF के साथ साथ भारतीय सेना भी पूरी तरह से मजबूत, वहां पर मौजूद है और किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार है। लेकिन सीमा पार से लगातार साजिशें हो रही हैं इन्फिल्ट्रेशन की, ड्रोन के जरिए हथियार फेंकने की, और यहाँ पर जो ओवरग्राउंड नेटवर्क है उसको मजबूत किया गया है मिलिटेंट्स की ओर के। कई लोग पकड़े भी गए हैं जो कुरियर के रूप में हथियार जहाँ से लेकर कश्मीर तक जाते थे। अभी की हम बात करें तो पुंछ का जो पूरा एरिया है, इस इलाके में आतंकियों की मौजूदगी ज़्यादा देखी जा रही है, क्योंकि इसी इलाके के उस पार पीओके में बहुत ज़्यादा लॉन्चिंग पैड जो है एक्टिव हुए हैं और वहीं से आतंकियों को इन्फिल्ट्रेट करवाने की कोशिश है कि किसी न किसी तरीके से कश्मीर भेजा जा सके।
जी।
वहाँ पर ऑपरेशन ऑल आउट के तहत अब बहुत से कमांडर मारे गए हैं, कैडर की कमी है आतंकी संगठनों में, हथियारों की कमी है। यही कारण है कि Jammu प्रोविंस के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है मिलिटेंट को यहाँ पर धकेलने के लिए, वो चाहे इंटरनेशनल बॉर्डर हो या फिर LOC का इलाका हो।
हम्म।
और इन, इन इलाकों में कड़ी जो है वो चौकसी भी हमारी तरफ से बरती जा रही है। लेकिन सीमा पार से लगातार साजिशें यही हैं, किसी न किसी तरीके से ड्रोन के जरिए हथियार इधर गिराए जाएं या फिर आतंकियों को भेजा जाए और जो कुरियर हैं, जो ओजीडब्ल्यू हैं, वो हथियारों को लेकर कश्मीर घाटी तक पहुंचे। ये पूरी प्लानिंग पाकिस्तान में बैठकर रची जा रही है। हालांकि हमारे जवान जो हैं वो मौके पर हैं, मुस्तैद हैं और किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार भी हैं।
जी जी। और इस बीच इस बीच आपको बड़ी खबर बता दें, pulwama जिले के पंपोर में सुरक्षा बल और आतंकियों के बीच encounter शुरू हो गया है। सुरक्षा बल ने एक घर में छिपे लश्कर-ए-तैयबा के एक टॉप कमांडर उमर मुख्तार को घेर लिया है। फिलहाल दोनों तरफ से वहां पर फायरिंग जारी है। तो लगातार आतंक पर कड़ा प्रहार यहां पर देखने को मिल रहा है। ऑपरेशन ऑल आउट के तहत आतंकियों को चुन चुनकर वहां पर ढेर किया जा रहा है। pulwama की बात करें, पुंछ की बात करें, Srinagar की बात करें, पिछले 10 दिनों में देश के जवानों ने 11 आतंकियों को ढेर कर दिया है। यानी किसी भी तरह से अगर आतंकियों ने कोई नापाक हरकत की तो देश के जवानों की तरफ से उन्हें मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। रफत हमारे साथ बने हुए हैं। रफत, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है इस encounter के बारे में? एक आतंकी को घेर लिया गया वहां पर।
देखिए, जिस तरीके से मैंने कहा कि पांपोर में जो encounter चल रहा है उसमें खबर ये आ रही है कि एक मिलिटेंट वहां पे मारा गया है। अब देखना होगा कि क्या उमर मुख्तार, जिसके बारे में पुलिस ने ऑफिशियली कंफर्म किया है कि वो ट्रैप हुआ, यानी वहां घेरे में फंसा हुआ है, क्योंकि उनको पुलिस, सीआरपीएफ या आर्मी को उसी के बारे में इंफॉर्मेशन होती। तो फिलहाल एक मिलिटेंट के मारे जाने की खबर आ रही है, लेकिन अभी चूंकि ऑपरेशन जारी है ये कह पाना मुश्किल है कि और कितने मिलिटेंट वहाँ पर हो सकते हैं। जिस तरीके से आपने कहा कि पिछले दस दिनों में ग्यारह मिलिटेंट अब तक मारे जा चुके हैं अलग अलग एनकाउंटर्स में, चाहे वो शोपियां हो, अनंतनाग हो, बांडीपोरा हो या Srinagar हो या pulwama हो।
शोपियां में तकरीबन 12 घंटे में पाँच मिलिटेंट मारे गए, क्योंकि जिस तरीके से लगातार सिविलियन किलिंग्स हुई उसके बाद आर्मी, सीआरपीएफ और पुलिस ने ह्यूमन इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया। जैसे जीओसी 15 कोर ने हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि ह्यूमन इंटेलिजेंस का वो इस्तेमाल करते हैं, यानी कि जो मुखबिर होते हैं, जो इन्फॉर्मेशन उनको देते हैं, उनके ज़रिए उनको इन्फॉर्मेशन मिलती है मिलिटेंटों के छुपे होने की, और उसके बाद ही cordon and search operation launch किए जाते हैं।
जी
स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन जब मिलती है तो फ़ौरन cordon and search operation launch किया जा रहा है। जहाँ तक जिस तरीके से पवन शर्मा भी बता रहे थे पुंछ की खबर है, तो वहाँ पे बड़े पैमाने पे जो है वो कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी है, क्योंकि वहाँ पे फौज को नुकसान हुआ। पहले पाँच फौजी जवानों की जान गई, उसके बाद दो और फौजी जवानों की जान गई। यह समझा जा रहा है कि इन्फिल्ट्रेट करके उस पार से मिलिटेंट आए हुए हैं। और जिसके जिस तरीके से पवन शर्मा भी बता रहे हैं कि उस पार से लॉन्चिंग पैड्स की जहाँ तक बात की जा रही है, बताया जा रहा है कि तीन सौ से चार सौ मिलिटेंट जो है उस पार लाइन ऑफ कंट्रोल पे उसका पार जो है वो मौजूद है, वो यहाँ आने की कोशिश कर रहे हैं।
जी
क्योंकि अभी बर्फबारी उतनी नहीं हुई है, हाल ही में थोड़ी सी बर्फबारी पहाड़ों पर हुई है, क्योंकि गुरेज का जो सेक्टर है या कुपवाड़ा का सेक्टर है या उड़ी का सेक्टर है, पीर पंचाल का जो पूरा रेंज है, वहाँ से इन्फिल्ट्रेशन की कोशिशें होती हैं और यही इसी एक दो महीने में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फिल्ट्रेशन की कोशिशें हो सकती हैं।
ठीक है,
लेकिन आर्मी का ये कहना है कि वो LOC पे अलर्ट हैं वो, और वो किसी भी इन्फिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट को कामयाब नहीं होने।
बिल्कुल बिल्कुल देश के जवान जो है पूरी तरह से अलर्ट है और हर तरह की घुसपैठ को रोकने के लिए वहां पे कोशिशें की जा रही है। वहीं एक दिन पहले जम्मू कश्मीर के पुंछ में भी सुरक्षा बल की आतंकियों से मुठभेड़ हुई, जिसमें सेना के दो और जवान शहीद हो गए। इसी इलाके में सोमवार को भी मुठभेड़ हुई थी, जिसमें सेना ने एक अधिकारी समेत पांच जवानों को खो दिया था। इसके बाद सुरक्षा बल ने पूरे इलाके को घेर लिया है और सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। लेकिन घने जंगलों में छिपे आतंकियों ने एक बार फिर सुरक्षा बल पर हमला कर दिया। इस दौरान दोनों तरफ से जबरदस्त गोलीबारी भी हुई है। अंधेरे में डूबा पूरा इलाका गोलियों की आवाज से गूंज उठा है। तो लगा ये आवाज आप सुन सकते हैं किस तरह से पिछले छह दिनों से जम्मू कश्मीर के पुंछ में encounter चल रहा है। हालांकि काफी जंगल नुमा ये इलाका है, घना जंगल है यहां पर, इसकी वजह से आतंकी छिपने में कामयाब हो रहे हैं और दोनों तरफ से यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से गोलीबारी हो रही है और गोलियों की आवाज जो है इस पूरे इलाके में सुनाई दे रही। पवन लगातार इस encounter पे नजर रखे हुए हैं। एक बार फिर मैं उनका रुख करूंगा। पवन, छह दिन हो गए हैं, काफी वक्त गुजर गया है, आखिर क्या वजह है इस इलाके के, थोड़ा सा आप भौगोलिक परिस्थितियों को बताएं जिसकी वजह से सेना को मुश्किल आ रही है इस encounter को हैंडल करने में।
देखिए रवि, ये पूरा इलाका घना जंगल है, पहाड़ी इलाका है और LOC से सटा हुआ है। अगर हम कहें कि LOC पार करके आतंकी इस जंगल तक पहुंचे हैं तो उनको लगभग 20 से 30 किलोमीटर का सफ़र तय करना पड़ा है और घने जंगल के बीच में इतना घना जंगल है कि वहाँ पर आम व्यक्ति को ढूंढ पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और पूरी की पूरी जो रेंज है लगभग 40 से 50 किलोमीटर का इलाका है, जो पीर पंचाल का इलाका है। आतंकियों ने पहले जब मुठभेड़ शुरू हुई थी, जब पहले दिन हमला किया था, वो डेरा की गली में थे, जो पुंछ का हिस्सा था। और उसके बाद आतंकी भाग के निकले हैं थन्ना मंडी के पंगाई में, जो कि एक रजौरी का हिस्सा है। और उसके बाद आतंकी अब जो ट्रैक हुए हैं, जहां पर अब उनकी फायरिंग चल रही है, वो मेंढर पुंछ का इलाका है। तो यही कहा जा रहा है कि जंगल के भीतर अलग अलग तरीकों से आतंकी जो हैं अलग अलग रास्तों से जगह बदल रहे हैं और सुरक्षा बलों को उलझाए रखने के लिए अलग अलग जगहों से फायर किए जा रहे हैं। तो अभी भी कॉर्डन सर्च जारी है, रुक रुक कर फायरिंग हो रही है। हैवी फायरिंग बीती रात भी हुई थी, पूरे इलाके को घेरा गया है। अभी तक सात जवान जो है हमारे शहीद हो चुके हैं और जितने भी वहाँ पर आतंकी हैं उनको पूरे घेरे में रखा हुआ है।
जी।
बाहर निकलना मुश्किल है क्योंकि पूरा इलाका सील कर दिया गया है। जम्मू पुंछ हाईवे को बंद कर दिया गया है। कोई भी आवाजाही उस रोड के ऊपर सिविलियन की नहीं हो रही है कि कहीं आतंकी जंगल से बाहर निकलकर किसी गाड़ी को हाईजैक कर लें या फिर किसी सिविलियन को निशाना बनाएं। तो पूरे हाईवे को बंद किया गया है।
और पवन पवन पिछले पिछले छह दिन से ये encounter चल रहा है, पिछले छह दिन से ये encounter चल रहा है।
जंगल के भीतर सर्च ऑपरेशन चल।